Dear traders, welcome back to my channel trading made easy. दोस्तों, पिछले कुछ वीडियो से हम Algo trading के बारे में लगातार डिस्कशन करते आ रहे थे दोस्तों, लेकिन Algo trading का नॉलेज लेने से पहले टेक्निकल एनालिसिस का नॉलेज लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि आप कौन सा भी ट्रेडिंग करते हो दोस्तों, इंट्राडे ट्रेडिंग हो चाहिए Swing trading हो, चाहिए आप स्टॉक्स में ट्रेडिंग करते हो चाहे ऑप्शंस में करते हो दोस्तों, तो हर टाइप के ट्रेडिंग में जो है वो टेक्निकल एनालिसिस का नॉलेज हमको रहना चाहिए। तो अपनी ट्रेडिंग डिसीजन जो है, जो हम एंट्री और एग्जिट लेते हैं मार्केट में, वो एंट्री और एग्जिट एरिया जो है उनका नॉलेज लेने के लिए दोस्तों हमको टेक्निकल एनालिसिस का नॉलेज जो है वो बहुत अच्छी तरीके से आना चाहिए। इसलिए हमने एक नई श्रृंखला चालू की है टेक्निकल एनालिसिस को डिटेल में स्टडी करने के लिए। तो उम्मीद है आपने डिस्क्लेमर ठीक तरह से पढ़ लिया होगा। तो डायरेक्टली आज चलते हैं हमारे मेन टॉपिक की तरफ दोस्तों। हमने इस श्रृंखला में दोस्तों पहले मार्केट का स्ट्रक्चर कैसा होता है ये स्टडी किया, मार्केट अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है या साइडवेज है, रेंजिंग है या चॉपी मार्केट है दोस्तों, और चॉपी मार्केट से कैसे बचना है वो भी हमने डिस्कस किया। और हर टाइप के मार्केट को, चाहे वो अप ट्रेंड हो, डाउन ट्रेंड या रेंजिंग मार्केट हो दोस्तों, सभी टाइप के मार्केट में मार्केट को कैसे ट्रेड करना है उसका डिस्कशन किया। और हर टाइप के Candlestick pattern, चाहे वो बुलिश Candlestick pattern हो या, या बीरिश Candlestick pattern हो, सभी Candlestick pattern हो, हेड एंड शोल्डर हो, ट्वीज़र टॉप हो, ट्वीज़र बॉटम हो, सभी Candlestick pattern को डिटेल में स्टडी किया है और उसका यूज़ करके कैसे प्राइस एक्शन के सिग्नल बनाए जाते हैं और उससे हम ट्रेड कैसे ट्रेड कर सकते हैं वो भी डिटेल में डिस्कशन किया दोस्तों। उसके बाद टॉप डाउन एनालिसिस का यूज़ करके कैसे पहले लॉन्ग टाइम फ्रेम में, जैसे मंथली या वीकली टाइम फ्रेम में हमको पहले चेक करना है दोस्तों कौन सा ट्रेंड है, और उसके बाद जो है अपना इंट्राडे में ट्रेड इनिशिएट करना है वो भी डिस्कस किया दोस्तों। और उसके बाद pin bar candlestick trading strategy का डिस्कशन हम करते आ रहे हैं दोस्तों। पिछले वीडियो में हमने pin bar candlestick strategy का यूज़ करके बहुत सारे स्ट्रेटेजी सीखे, उसमें से ही एक ही स्ट्रेटेजी है दोस्तों 21 पीरियड मूविंग एवरेज का यूज़ करके हम जैसे ही पिन बार बनता है, और पहले हमको मार्केट कौन सा है ये क्लासीफाई करना है दोस्तों। जब अगर अप ट्रेंड मार्केट है और उधर अगर पिन बार बन गया दोस्तों, और वो वो पिन बार जो है वो 21 पीरियड मूविंग एवरेज पे रेस्ट कर रहा है, उधर सपोर्ट ले रहा है, ये कंफर्मेशन लेने के बाद अगर हम अगर हम ट्रेड करेंगे दोस्तों तो हमारा प्रॉफिट जो है वो पक्का है दोस्तों। तो ये सब चीज़ें हमने पिछले वीडियो तक सीखी है और, और ये चैनल को आज अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, क्योंकि ऐसे और टेक्निकल एनालिसिस का जो नॉलेज है वो डीप में मैं इधर डिस्कशन करने वाला हूँ दोस्तों, और उसका जो है आपका, आपको आपके डेली ट्रेडिंग में बहुत बेनिफिट होने वाला है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जो है वो ज़रूर प्रेस कीजिए दोस्तों, तो अगला मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो तुरंत आपको मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों ट्रेडिंग टैक्टिक जो है वो पिन बार Candlestick pattern को यूज़ करके कैसे बनानी है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। When we identify the trend, पहले हमको ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है दोस्तों, कौन सा ट्रेंड में मार्केट चल रहा है, अप ट्रेंड में या डाउन ट्रेंड है, और उसके बाद जो है हमको सपोर्ट और रेजिस्टेंस फाइंड आउट करने हैं, और उसके बाद and after finding this levels in line with the direction of the trend, the second step is no is to know to enter the market based on the candlestick pattern. तो उसके लिए हमको क्या क्या स्टडी करना है। हमारी पहली एंट्री जो है दोस्तों द एग्रेसिव एंट्री ऑप्शन है, इसका हम अभी डिस्कशन करने वाले। This method consist of entering the market immediately after the pin bar closes without waiting for the confirmation. Pin bar जैसे ही क्लोज होता है दोस्तों, उसके बाद जो है हमको ट्रिगर ट्रिगर जो है वो पुल कर देना है। This strategy will help you to catch the move from the beginning because sometimes the prices goes higher after the close of the pin bar and if you are not in the market the trade will live without you. मतलब जैसे ही पिन बार क्लोज होता है दोस्तों, ये अभी इसका इलाबरेशन हम करेंगे। एक डाउन ट्रेंडिंग मार्केट है, हमने पहले इसका मार्केट स्ट्रक्चर जान लिया दोस्तों। उसके बाद जो है ये जो सपोर्ट था दोस्तों, इधर ये सपोर्ट इधर क्रिएट हुआ था, उसका जो है अल्टीमेटली जो है इधर रेजिस्टेंस बन गया है दोस्तों। और रेजिस्टेंस बनने के बाद ये एक इधर रिवर्स पिन बार इधर बन गया है, तो उसका यूज़ करके हम इसका जो पिन बार का जो टॉप है दोस्तों उसके थोड़ा ऊपर हम जो है इधर स्टॉप लॉस लगा के इधर जो है एंट्री ले सकते हैं दोस्तों। Even after the close of the pin bar setup, pin bar setup जैसे ही क्लोज होता है दोस्तों, तो हमको ये अगला जो कैंडल है उसका ओपनिंग पे ही इमीडिएटली ट्रेड ले लेना है दोस्तों। तो ये कौन सी है, द एग्रेसिव एंट्री ऑप्शन है। The chart above shows that an aggressive entry that could help you to execute your trade in the right time without being left in the market. तो as you see we took this trade because we had three important elements. तो ये ट्रेड हमने क्यों लिया दोस्तों, इसके लिए थ्री ते, तीन एलिमेंट्स इंपॉर्टेंट है। ट्रेंड, पहले हमने ट्रेड आइडेंटिफाई किया, जैसे मैंने डिस्कस किया, the market was trending down, in this case we look for selling opportunity. Market नीचे जा रहा है दोस्तों, तो हमको क्या करना है, सेलिंग अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी है।
The level in this chart we we had a support level that becomes the resistance. ये ये देखिए दोस्तों, इधर जो सपोर्ट था ये क्या बन गया है, इधर रेजिस्टेंस बन गया। तो हमको एक लेवल भी मिल गई। A clear pin bar was formed after the retracement back to the resistance level. इधर एक क्लियर Pin Bar इधर हमको बनता दिख रहा है दोस्तों। तो हमको क्या, और ये कौन सी एक सर्टन लेवल पे ये बन रहा है दोस्तों, तो एक कॉन्फ्लुएंस नज़र आ रहा है वो दो तीन चीज़ों का। तो इधर हम ट्रेड जो है इनिशिएट कर सकते हैं। When you have these three elements in the market, you just place your trade after the close of pin bar and you your stop losses above the long tail. ये लॉन्ग टेल के ऊपर जो है हमारा स्टॉप लॉस है, क्योंकि हम मार्केट को जो है वो शॉर्ट कर रहे हैं दोस्तों। Your profit target will be next to the support level in case of the downtrend. The उसके बाद these three elements are quite enough for you to find the high probability entries in the market. ये तीन एलिमेंट्स बहुत काफ़ी है दोस्तों। ऐसा हमको जो है मार्केट का स्ट्रक्चर ढूंढना है और ऐसा जिधर सेटअप बन जाता है दोस्तों तो इमीडिएटली हमको मार्केट में एंटर करना है दोस्तों। उसके बाद जो है दो कंजर्वेटिव एंट्री ऑप्शन, मतलब ये थोड़ा एग्रेसिव हो गया दोस्तों। जैसे ही Pin Bar हमको इधर रेजिस्टेंस लेवल पे इधर नज़र आ गया, वैसे ही हमने क्या किया, ट्रिगर पुल कर दिया और दोस्तों मार्केट में हम एंटर हो गए। और दूसरा सिस्टम जो है उसमें हम this strategy consist of entering the market after 50% of the range bar retracement. This strategy sometimes will work when it gives more than five to one risk to reward ratio. तो ये वन एस टू फाइव का रिस्क टू रिवार्ड भी मिल जाता है दोस्तों ये स्ट्रेटेजी में। तो ये सेटअप हम पहले देख लेते हैं क्या सेटअप है। ये डाउन ट्रेड मार्केट है दोस्तों। डाउन ट्रेड मार्केट में एक सपोर्ट लेवल इधर बन गया था और सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके इधर से मार्केट जो है वो नीचे आ गया दोस्तों। और मार्केट जब नीचे आ जाता है तो हमने जैसे डिस्कस किया प्रीवियस वीडियोस में, वैसे इधर से जो है मार्केट अपने मीन लेवल की तरफ जो है वो प्रोसीड हो गया दोस्तों। और मीन लेवल को जैसे ही इसने टच किया, इधर एक जो है वो Pin Bar बन गया दोस्तों। लेकिन ये जो कंजर्वेटिव स्ट्रेटेजी है दोस्तों, उसमें हमको इमीडिएटली जब Pin Bar बन जाता है तो हमको एंटर नहीं करना है। ये बात आप नोट कीजिए दोस्तों। हमको वेट करना है जब तक ये, ये Pin Bar जो है हंड्रेड परसेंट अपने हमने अगर मान लिया दोस्तों, ये टोटल Pin Bar जो है ये इधर से इधर तक है, तो इसका फिफ्टी परसेंट किधर तक आ गया, ये इधर तक आ गया दोस्तों। तो इधर तक ये लेवल तक अगर रिट्रेसमेंट होता है दोस्तों मार्केट, फिर से इधर मार्केट आके टेस्ट करने की कोशिश करेगा, तो हमको इधर क्या करना है, मार्केट शॉर्ट करना है दोस्तों।
नहीं तो और एक ऑप्शन हो सकता है कि इधर तक मार्केट आने के बाद फिर से मार्केट जो है इधर से पुल बैक भी कर सकता है दोस्तों। तो ये थोड़ी कंजर्वेटिव स्ट्रेटेजी हो गई, मतलब थोड़ा डबल कंफर्मेशन लेने के बाद हम ट्रेड कर रहे हैं दोस्तों। तो 50% pin bar retracement entry इसको हम बोलेंगे। तो ये भी बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी है दोस्तों। और इधर कंफर्मेशन जो है इधर हमको डबल मिल रहा है, तो हमारा लॉसेस होने का चांसेस भी बहुत कम है दोस्तों और प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है दोस्तों। तो उसके बाद जो है और एक सेटअप हम देखेंगे दोस्तों। इधर जो है ये सपोर्ट बिकम्स दी, ये जो है दोस्तों इधर रेजिस्टेंस है, तो इन्होंने गलत मेंशन किया है, ये रेजिस्टेंस है दोस्तों स्टडी मटेरियल में, ये रेजिस्टेंस है। और रेजिस्टेंस को मार्केट टच करके इधर जो सेलर बैठे थे उन्होंने जो है मार्केट को नीचे लेके आए और नीचे लेके आने के बाद जो है दोस्तों market will always go to the mean as per technical analysis. तो मार्केट जो है वो मीन लेवल की तरफ जाने की कोशिश किया दोस्तों और इधर market become successful to the to break this resistance level and go beyond the resistance. तो एक ब्रेकआउट आ गया दोस्तों इधर और ये पिन बार इधर बन गया। और पिन बार बनने के बाद जो है दोस्तों पिन बार का 50% अगर रिट्रे पिन बार 50% रिट्रेसमेंट होके इधर जो है एक बहुत अच्छा बुलिश कैंडल इधर बन गया, तो इमीडिएटली हम इधर लॉन्ग एंट्री ले सकते हैं दोस्तों। तो ये दो जो स्ट्रेटेजी है, एक एग्रेसिव और एक कंजर्वेटिव, दोनों स्ट्रेटेजी हमने देख लिया दोस्तों। उसके बाद जो है पिन बार जो है वो कॉन्फ्लुएंस के साथ हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। कॉन्फ्लुएंस मतलब दो तीन चीज़ें जो है दोस्तों, उन सभी चीज़ों का जो है, जैसे हम इंडिकेटर यूज़ करते हैं M A C D, Bollinger band, moving average, और दो तीन इंडिकेटर का जब कॉन्फ्लुएंस आता है दोस्तों और वो टाइम पे जब हम ट्रेड लेते हैं तो उसकी प्रोबेबिलिटी, विन प्रोबेबिलिटी जो है वो सबसे ज़्यादा रहती है दोस्तों। तो वैसा ही कुछ इधर हम सीखने वाले हैं। Confluence happens when many technical indicators generate the same signal. This trading concept is used by price action traders to filter their entry points and spot high probability signals in the market. It doesn't matter if you are beginner or advanced trader, trading with the confluence is must because it helps you to focus on the quality setups. तो क्वालिटी सेटअप्स पे फोकस करता है दोस्तों। कॉन्फ्लुएंस मीन्स कॉम्बिनेशन और conjunction. It is a situation in which two or more things join come together. मतलब दो तीन चीज़ों का कॉन्फ्लुएंस लेके हम पिन बार के साथ ट्रेड करेंगे दोस्तों। कैसे करेंगे वो हम डिस्कस करने वाले। तो उसमें हम क्या क्या चीज़ें देखने वाले, पहले हम क्या करेंगे, ट्रेंड को आइडेंटिफाई करेंगे। सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पार्ट है दोस्तों, we have to identify the trend. It is up trend, down trend, ranging market या choppy market. It is one of the most important factor of the confluence. This is the first thing that most successful traders look for their chart. You can't trade any setup without identify it is in line with the direction of the market. पहले हमको मार्केट की डायरेक्शन जज करनी है दोस्तों, उसके बाद support and resistance levels and supply demand areas, किधर सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमको मिल रहे हैं दोस्तों, उसका स्टडी करेंगे। उसके बाद एट और twenty one period moving average इन्होंने लिया है दोस्तों, इसका भी कॉन्फ्लुएंस हम देख सकते हैं। उसके बाद जो है फिबोनाची ट्रेडिंग टूल जो है ये सबसे बढ़िया टूल है दोस्तों, इसका यूज़ मैं खुद अपने ट्रेडिंग सिस्टम में करता हूँ और मैक्सिमम ट्रेड जो है वो फिबोनाची ट्रेडिंग रिट्रेसमेंट टूल से लेता हूँ दोस्तों। तो उसके बाद जो है ट्रेंड लाइंस हम ड्रॉ कर सकते हैं दोस्तों। Drawing these lines on your chart gives an idea about the market direction and help us find the most important reversal points in the market. तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं दोस्तों। इस एग्जाम्पल में हमने क्या क्या देखा है, एक जो ये रेजिस्टेंस का लेवल था दोस्तों, दिस रेजिस्टेंस लेवल को मार्केट ने क्या किया है, market broke this resistance level और इधर ब्रोक भी किया दोस्तों, और उसके बाद जो है इधर पिन बार एक इधर बन गया है, और उसके बाद का जो कॉन्फ्लुएंस सिग्नल है दोस्तों, ये 21 पीरियड का मूविंग एवरेज जो है डायनामिक सपोर्ट लेवल, तो इसको भी मार्केट ने ब्रेक करके पिन बार बना के इधर ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। तो दो तीन फैक्टर्स का इधर कॉन्फ्लुएंस आ गया तो ट्रेड लेने में हमको कोई भी हिचकिच नहीं होनी चाहिए। तो उसके बाद जो है ये क्वालिटी सेटअप इधर बन गया है, तो ऐसे क्वालिटी सेटअप आपको जिधर भी मिलेंगे दोस्तों तो आपको डायरेक्टली मार्केट में एंटर कर जाना है। उसके बाद जो है दोस्तों इसका ही डिस्कशन इधर किया है, कैसे हमको ट्रेड आइडेंटिफाई किया, लेवल सपोर्ट और रेजिस्टेंस, और उसके बाद जो है बुलिश पिन बार बन गया, और कैसे बुलिश पिन बार जो है 21 पीरियड मूविंग एवरेज को डायनामिक सपोर्ट लेवल की तरह टेस्ट कर रहा है। उसके बाद जो है दोस्तों सेम ही पैटर्न है, 21 पीरियड मूविंग एवरेज पे पिन बार बन गया है दोस्तों। ये जो एक रेजिस्टेंस लेवल था इसको मार्केट ने ब्रेक कर दिया है, उधर पिन बार बन गया है दोस्तों। और इधर जो है फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल की मदद से 50% रिट्रेसमेंट लेवल 50 और 61 percent, these are very very important levels in the market दोस्तों। इस लेवल पे सपोर्ट करके और 21 पीरियड मूविंग एवरेज को सपोर्ट करके अगर कोई भी पिन बार अगर बनता है दोस्तों 15 मिनट टाइम फ्रेम में भी, तो इमीडिएटली उसको ट्रेड करना ही समझदारी है, क्योंकि उधर जो है वो बहुत सारे बायर्स बैठे हुए होते हैं और वो मार्केट को उधर से नीचे ले जाने में उनका इंटरेस्ट नहीं रहता है, उधर से जो है वो मार्केट्स अप साइड ही जाता है दोस्तों। और मैक्सिमम जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर रहते हैं तो वो 50 और 61 परसेंट के फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल पे रहते हैं दोस्तों।
तो ये इधर हमने डिस्कस कर लिया। तो और जो है पिन बार ट्रेड्स के एग्जांपल हम इधर देख लेते हैं दोस्तों। ये डाउन ट्रेड मार्केट है, डाउन ट्रेंड मार्केट में जो है वो ट्वेंटी पीरियड मूविंग एवरेज को इधर टेस्ट कर रहा है दोस्तों, मार्केट टेस्ट कर रहा है। मार्केट ने इधर ब्रेक कर दिया और ब्रेक करने के बाद फिर से जो है मार्केट इधर मीन लेवल की तरफ आ गया दोस्तों। Support that become the resistance, और जो ये सपोर्ट का लाइन जो इधर बना था दोस्तों, तो ये रेजिस्टेंस बन गया और ट्वेंटी पीरियड मूविंग एवरेज को भी ब्रेक करके नीचे जा रहा है दोस्तों, पिन बार बना के, और 50 और 60 61.8% लेवल को भी इसने ब्रेक कर दिया है। तो हमको ट्रेड लेने में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो है दोस्तों इसमें भी सेम ही है, 61.8% की लेवल को इसने नीचे की तरफ क्रॉस करके नीचे जा रहा है और 21 पीरियड मूविंग एवरेज को भी इसने ब्रेक कर दिया है दोस्तों। और जो एक सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस बन गया है और रेजिस्टेंस लेवल को भी इसने नीचे की तरफ तोड़ दिया है दोस्तों। और एक एग्जांपल हम देख लेते हैं दोस्तों। ऐसे एग्जांपल आपको मार्केट में ढूंढने हैं दोस्तों। निफ्टी या बैंक निफ्टी के चार्ट ओपन करके बैठ जाना है, वे ऐसे आपको डिटेल में स्टडी करना है दोस्तों। मैं हर बार बोलता हूँ दोस्तों, तीन या चार घंटे का आई ओपनर या कोई भी क्लास करके कोई भी ट्रेडर नहीं बन सकता दोस्तों। ये एक प्रोसेस है और प्रोसेस में आपको मिनिमम एक या दो साल लगने वाले हैं। बात आपके लिख के लीजिए, ले लीजिए, आपको पेपर ट्रेड करना है दोस्तों, हर एक पॉइंट्स आपको कवर करने हैं। और जब आपको मार्केट का स्ट्रक्चर ढूंढना आ जाएगा दोस्तों, अप ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में, चॉपी है या रेंजिंग मार्केट है, और मार्केट का बिहेवियर आपको मालूम होना चाहिए, मार्केट कौन से लेवल पे आके कैसे बिहेव करता है, ये सब नॉलेज आपको अगर आ जाएगा दोस्तों तो आपको मार्केट में प्रॉफिट करने में कोई भी नहीं रोक सकता दोस्तों। तो एक सिग्नल इधर जनरेट हो गया दोस्तों, एक 50 परसेंट का रिट्रेसमेंट लेवल जो है फिबोनाची का, इधर जो है मार्केट ने एक पिन बार बना दिया है और वो ये जो है वो 21 पीरियड मूविंग एवरेज को भी इसने जो है इधर सपोर्ट ले लिया है दोस्तों, और मार्केट जो है ऊपर की तरफ जा रहा है। तो ये बहुत ही रिलायबल सिग्नल है दोस्तों, उसको यूज़ करके हम इधर मा, मार्केट में एंटर कर सकते हैं दोस्तों। इधर 61.8 परसेंट लेवल पे जो है इधर पिन बार बन गया है, twenty twenty one period moving average को भी इसने टेस्ट करके ऊपर की तरफ जा रहा है दोस्तों। तो ये हमने डिटेल में अभी डिस्कशन किया है दोस्तों। तो अगले वीडियो में हम trading pin bars in the range bound market discuss करेंगे। ये ट्रेंडिंग मार्केट्स में हमको पिन बार Candlestick pattern को कैसे ट्रेड करना है दोस्तों, ये आज हमें हमने अभी डिस्कशन किया दोस्तों। इसको आप लाइव मार्केट में ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों, प्रैक्टिस कीजिए, स्टडी कीजिए दोस्तों।
और टेक्निकल एनालिसिस का जो है डिटेल में आप स्टडी कीजिए। मेरा ये वीडियो से भी आप नॉलेज ले लीजिए और बुक्स भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों, उसका यूज़ करके आपको अगर टेक्निकल नॉलेज एनालिसिस का नॉलेज अगर साउंड हो जाएगा तो कौन सा भी ट्रेडिंग का पार्ट हो, आल्गो, स्विंग, इंट्राडे, कौन सा भी ट्रेडिंग हो दोस्तों, आपका हाथ कोई भी नहीं पकड़ सकता। तो अगले वीडियो में हम रेंजिंग मार्केट्स के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। गुड बाय दोस्तों, जय हिंद।